कातिल चाहे जितना भी शातिर हो, वारदात से जुड़े सबूत उनसे छूट ही जाते हैं। जी हां, यही हुआ है sonali phogat मामले में। आखिर वो कौन सा सबूत मिला है जिसको उसी होटल के बाथरूम से जब्त किया गया है जहां पर सोनाली की हत्या की गई है। जी हां, बाथरूम के अंदर आखिर वो कौन सा सामान मिला है जो अब कातिलों को हवालात की हवा खिलाने के लिए काफी है। मैं आपके सामने वही सबूत रखने जा रहा हूं। दोस्तों, शुरुआती दौर से ही sonali phogat के पूरे परिवार को उनके ही पीए पे शक था, लेकिन जब सबूत मिला तो ये शक सच में तब्दील हो गया और जांच एजेंसियां जिस तरीके से काम कर रही है, ऐसा लग रहा है कि कई बड़ी मछलियां भी इस पूरे मामले में फंस सकती है। तो चलिए सिलसिलेवार तरीके से सबूत को देखते हैं और इस पूरे मामले को जल्दी से एक दो लाइन में समझ लेते हैं। ये बात तो आप पूरी तरीके से कंफर्म हो चुके हैं कि sonali phogat मर्डर का जो संबंध है वो केमिकल से है और दूसरी तरफ बाथरूम से है और तीसरी तरफ ड्रग्स के ओवरडोज से है। लेकिन आपके सामने हम वो सबूत रखने जा रहे हैं जो बाथरूम में मिला है और इसके साथ हम आपके सामने वो बोतल रखेंगे जिसमें केमिकल रखी गई थी और वही केमिकल बताया जा रहा है कि sonali phogat को जबरदस्ती पिलाई गई थी। उसके बाद बाथरूम के अंदर करीब चार घंटों तक बंद किया गया था और फिर उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया था। बाथरूम के अंदर आखिर वो कौन सी चीज मिली है, तो चलिए उस चीज को भी हम देख लेते हैं। सोशल मीडिया पर एक खबर तेजी से वायरल चल रही है और वायरल खबर में इस तस्वीर को दिखाकर कई बड़े दावे किए जा रहे हैं। जी हां, दावा यह है कि ये उसी होटल के बाथरूम में मिलने वाला जूता है जहां पर sonali phogat की हत्या की गई थी और इस जूते का जो कनेक्शन है वो उनके पीए से है, यानी कि उनका पीए ही ये जूता पहनकर उस रात होटल के अंदर गया था और वो जूता उस बाथरूम में मिला है जहां पर बताया जा रहा है कि sonali phogat की हत्या कर दी गई थी। फिलहाल ये पूरा मामला जांच का विषय है, जांच के बाद ही दूध का दूध पानी का पानी होगा। लेकिन फिलहाल जो शुरुआती दौर में चीजें सामने आ रही है उससे तो यही लग रहा है कि sonali phogat के साथ रहने वाले उनके पीए जो कि साय की तरह 24 घंटे रहते थे, वही इस पूरे मामले का साजिश करता भी है और सोनाली का हत्यारा भी है। जांच के बाद सब कुछ शीशे की तरह साफ हो जाएगा। अगर आप भी sonali phogat को न्याय दिलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।